नमस्कार दोस्तों चलिए अब शुरू करते हैं पुरुशोत्तम मास महात्तम अध्याय पांच की कथा भगवान विश्णू का अधिमास को लेकर गो लोग जाना नारत जी नारायन से कहने लगे हे महाभाग हे तपोनिधे आगे की कथा सुनाईए हे प्रभू मुझे बताईए कि अपने चल्णों के पास पड़े हुए अधिमास के वचन सुनकर श्रीहरी भगवान उससे क्या बोले नारत जी के ऐसे वचन सुनकर श्रीहरी भगवान उनसे बोले हे निश्पाप नारद जी, श्री हरी ने जो अधिमास से कहा, सो मैं तुमसे कहता हूँ सुनो, हे मुनी श्रेष्ट, तुम धन्य हो, जो मुझसे ऐसी श्रेष्ट कता पूछते हो तब श्री क्रेष्ट भगवान बोले, हे अर्जुन, मैं तुमसे वेकुंट का वरतान्त कहता हूँ सो सुनो, श्री विश्णू के नेत्रों के संकेत से, गरुड़ जी मूर्चित हुए मलमास की, पंखो से हवा करने लगे तब होशाने पर मलमास बोला, हे नाथ, मुझे यह सब अच्छा नहीं लग रहा है, हे जगदधार, हे जगदपते, हे विश्णू, मुझे शरण में आय हुए की, रक्षा करो, रक्षा करो, तुम शर्णागत को क्यों त्यागते हो ऐसा कहे कर, कापता हुआ, मलमास, बार-बार बिलाब करने लगा, तब उससे बैकुंठ वासी, रिशिकेश भगवान ने कहा हे वत्स, तेरा दुख निवारन होने का, कोई उपाय तो नहीं दिखता है, तु सोच मत कर, उच्छ, तेरा कल्यान होगा ऐसा कहे कर, मन में, पल भर में उपाय निकाल कर, फिर श्री विश्णु भगवान बोले हे वत्स, आओ, मेरे साथ गोलोक, धाम चलो, जो योगियों को भी दुरलब है, जहां भगवान श्री कृष्ण रहते हैं वहां गोपी गणों के मद्धे बैठे, दो भुजावाले, मुरलीधर, नवील मेघ के समान, श्याम शरीर, कमल जैसे विशाल नेत्र, ऐसे ईश्वर पुरुशोत्तम भगवान, श्री कृष्ण चंद विराजमान है शरद रितू के पून चंद्रमा के समान, जिनके मुख की शोभा है, करूणु कामदेवों की भाती सलोने, चित चोर, लीला के धाम, पीतामबरधारी, तुलिसी, कुंद, मंदार और पारिजात के पुश्पो की माला पहने, प्रेम के आभूशन पहने, अलंकार रूप, भक पर दया करने वाले, कस्तूरी और केसर युक्त चंदल से लेपित शरीर, वक्षस्तल पर श्रीवत्स चिन्ह और कौश्तुव मनी और भ्रगु की लात से शुशोबि थिर्द्य, सिर्पर स्रेष्ट रतनों से जड़ित मुकुट, और कानों में कुंडल पहने हुए, सिंग्यासन पर बैठे हुए, वे ही परवभ्रम, पुरान, पुरुशोत्तम हैं, सुएच्छा में ब्रमांड के बीज, सर्वाधार, परातपर, निशकाम, निर्विकार, अत्यंत परिपूर्ण, प्रभु, प्रकरती से परे, इशान, निर्गुन, नित्य विग्रह, श्री कृष्ण, गो लोक में तेरा दुख दूर करेंगे, चल, वहीं चलते हैं, श्री नारायन बोले, इतना कहे कर, हरी भगवान, मलमास का हाथ पकड़ कर, गो लोक की ओर ले गए, हे नारदमुनी, वहां पहले, अज्यान रूपी अंधेरे का नाश करने वाले, ज्यान रूपी मार्ग को दिखाने वाले, प्रलिय काल में, जोती स्वैरूप, करोणों सूर्यों के समान प्रभावाले, नित्य, असंख्य, विश्व के कारण, विवू, परमात्वा की इच्छा में लाल रंग की जोती दिखाई दी, हे मुने उस जोती के भीतर ही तीनों लोक थे, उसके उपर सनातन ब्रह्म लोक की भाति गो लोक है, वहें तीन करोड योजन में फैला हुआ है, मंडलाकार तेज पुंज स्वरूप, श्रेश्र रत्न वाली भूमी से युक्त है, जो बड़े-बड़े लोगों को स्वप्न में भी अद्रिश्य है, वही वैश्नव को द्रिश्य और प्राप्त है, उसे योगेश्वर श्री कृष्न ने योग द्वारा धारन कर रखा है, ऐसा श्रेश्ट गोलोग अंतरिक्ष में स्तित है, और आधी अर्थात मानसिक चिंता, व्याधी अर्थात शारीरिक रोगों, बुढ़ापा, मृत्यू, शोक और भै आधी से रहित है, बहु मूल्य वरतनों से जड़ित करूणों मंदिरों से शुशोवित है, उस गोलोग के नीचे दाहिनी और वैकुंठ लोग है, और बाएं और वैकुंठ के समान आकार वाला शिव लोग है, वैकुंठ का फैलाव एक करूण योजन में है, और उसका आकार जिसमें करू पूनो योजन लंबा और महामंडलाकार है, वहाँ पीले वश्त्रों से शुभायमान वैशनव जन रहते हैं, वे वैशनव शंक, चक्र, गदा और पदमधारी लक्षमी जी के साथ चतरबुझ में रहते हैं, और वैकुंठ की स्रियां लक्षमी जी के समान ही संदर हैं, उन लोग के बाई और जो शिव लोग है, वहाँ प्रल्य नहीं होता, और श्रिष्टी काल में पारशद लोग रहते हैं, और वहे एक करोड योजन में फैला हुआ है, वहाँ महादेव जी के गण, सारे शरीर में भस्म रमाए, सर्पो के जने उपहने, ललाट पर अध्र चंद शूरवीर रहते हैं, गोलोक में निरंतर परमानंद कारक परम हर्ष को करने वाली अत्यंत मनोहर एक महान जोती है, उस जोती में अत्यंत सुंदर एक रूप है, जो नील कमल के समान शाम वर्ण, कमल के समान लालनेत्र, आनंद जनक, निराकार, परे से भी परे, जिसका चक्षूओं से निरंतर ध्यान करते रहते हैं, करोणो शरद रितू के पूर्ण चंद्रमा के समान, अत्यंत दीप्ती मानमुक, करोणो कामदेव के समान सुंदर, लीला के स्थल, दो बुझादारी, मुरली धर, मधुर मुस्कान योग्त, पीले वस्त्र पहने, श्रीवत् ब्रगु की लात और कोश्तो मनी से शुशोबित हिर्दे, करोणो श्रेष्ट रतनों से जडित मुकुट और कंकणों से शोबित रतनों के सिंगहसन पर बैठे हुए तुलसी, कुंद, बंदार, पारिजात और चंपा के फूलों की माला से शुभाय मान हैं, वे ही परभ्रम श्री कृष्ण जी हैं, जो श्विक्षा में सब के कारण रूप, सर्वाधार, बाल्यवस्था वाले, गोपाल रूपधारी, करोणों पून चंद्रमा के समान्शो भाय मान, भग्त जनों पर अनुग्रह करने वाले, इच्छा रहित, निर्विकार, अत्यंत परिपून प् पूजने योग्य, मंगलों में मंगल, परमानंद घन, पत्य स्वरूप, अक्षर, अव्य, सब सिध्धियों के इश्वर, सब सिध्धी स्वरूप और सिध्धी के देने वाले, प्रकर्ती से परे, इशान, निर्गुन, नित्य विग्रह, सब के आदी पुरोष, एव्यक्त इंद्र आदी देवो द्वारा स्तुती किये गए, नित्य स्वर्तंत्र, एक परमात्मा स्वरूप, शान्ती परायन, ऐसे प्रभु का शान्त सोभाव वाले वैश्नवजन ध्यान करते हैं केवल उत्कृष्ट स्वरूप, एक भगवान ने ही धारन किया है, यह कहकर विश्नु भगवान अधिमास को रजोगुन से घिरा हुआ जानकर गोलोग को ले गए सूची बोले सतकर्म ग्रहन करने वाली वानी कहकर जब नरायन चुप हो गए तब नारज्जी पुरुषोत्तम मास महा उत्सब संबंधी नई नई और अधिक कथाएं सुनने की अभिलाशा से नरायन भगवान से बोले इती शिरी पुरुषोत्तम मास महत्तम कथा पंचम अध्याय समाप्त